वेलकम बेक टू माई चेनल दोस्तों आज मैं आपको Immunity Booster Medicine के बारे में बताऊँ आज का यह वीडियो मैंने अपनी पैमली फ्रेंड्स और उन लोगों के लिए बनाया है जो कि मेरे वीडियो को हमेशा देखते हैं मेरी दी होई मैडिसीन को बताई होई मैडिसीन को लेते हैं यूस करते हैं और मुझे लाइक करते हैं तो उन सभी लोगों के लिए उन सभी लोगों का धन्यवाद और उन सभी लोगों के लिए यहाँ मैंने कोरोना वारस से प्रटेक्शन के लिए प्रिवेंट के लिए या मैडिसीन बताई हूं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए क्योंकि इसमें दी गए इंफॉर्मेशन आपके लिए फ्री है फ्री और कॉस्ट है तो सब्सक्राइब भी कीजिए लाइक और शेर कीजिए इम्मुनेटी बूस्टर मेडिसीन की हमें क्यों ज़रूरत है? क्योंकि इस कोरोना काल में सबसे ज़ादा जिस चीज पर ध्यान दिया जा रहा है वह हमारी इम्मुनेटी यानि की रोग प्रतीरोधक छामता क्योंकि हमारी immunity ही एक लोती चीज है जो हमें किसी भी संक्रमण से बचाती है हमारी immunity ही हमें विन प्रकार की बिमारियों से बचाती है और अगर हमारी immunity strong होगी तो हमारे फेपड़े, किड्नी और लीवर से related होने वाले संक्रमण और अन्य गंभी बिमारियों से हम बच सकते हैं, हमारा बचना संभव हो सकता है चुकि हमारे लोग जो पहले लोग थे, वह अपनी immunity पर बहुत जाला ध्यान नहीं देते थे लेकिन कोरुना आने के बाद सभी लोग सतर्क हो गए हैं और अपनी immunity strong कर रहे हैं ऐसे में यह सवाल बहुत ही जरूरी है कि हम आखिर अपनी immunity को कैसे बचाएं और कैसे strong बनाएं तो सबसे पहले हम जानते हैं कि immunity beak किन लोगों पर होती है, किन लोगों की होती है यदि आप बार बार बीमार पढ़ते हैं अगर आप जादा तर बीमार रहते हैं या बार बार बीमार पढ़ते हैं इसके अलावा लगातार कमजोरी आपको बनी रहती है यानि कि आपकी रोग प्रती रोधक छमता कमजोर है और इसके कारण आपको symptom साते हैं सर्दी जुखाम बुखार की समस्या जो की लोगों को मौसम बदलने के कारण आते हैं और इसके कारण आपको कमजोरी भी हो सकती है तो या आपकी कमजोर इम्मिनिटी की और इशारा करती है यदि आपको हमेशा ठकान आलस महसूस होता है आपके सरीर में दर्द बना रहता है कमजोरी भील होती है सुबह जब आप उठते हो तो ताजा महसूस नहीं करते हो आपको बहुत ही बीक महसूस होता है आपका एनर्जी लेवल डाउन महसूस होता है तो ये भी आपकी इम्मिन इम्मिनिटी कमजोर होने की और इशारा करता है। इम्मिनिटी कमजोर होती है, उनका पाचन तंद्र भी कमजोर होता है। और ऐसे में उन्हें दस्त लगती है, गेस होते हैं, सूजन आती है, पेट में एठन होते हैं, कब्ज की शिकायत बनी रहती है। इसके अलावा उन्हें मैंटल टेंशन रहता है, चिड़चड़ापन मह होता है, और यह सब इशारा करता है उनकी बीक इम्मिनिटी को, तो इस तरह से बीक इम्मिनिटी को हम समझ सकते हैं, अब हम जानते हैं, कि इम्मिनिटी को स्ट्रॉंग बनाने के लिए कौन सी मेडिसीन बहुत ही यूस्पूल है, तो आपकी इम्मिनिटी को स्ट्रॉंग औ लिए आपकी cells के health को बढ़ाने के लिए आपकी body को viral infection और bacterial infection से बचाने के लिए इसके अलावा आपकी energy level को boost करने के लिए vitality को बढ़ाने के लिए vital system को मजबूत बनाने के लिए और जितनी भी आपकी illness related problem है premature degeneration related problem है body cells की उन सभी को ठीक करने के लिए होमोपेथी में बहुत ही best medicine है LN A68 immunity drop यह drop आपकी immunity को boost ही नहीं करता है आपको जितने भी बिमारिया है जितने भी आपकी organs related बिमारिया है उससे बचाता है तो इसमें हमें इसका जो contain है वो है Econitum Naples, Arnica Montana, Baptisia Tictorian, Belladonna, Bronia Elva, Echinacea Gelsimium and Rosemary Ness, Thuza, Nuxbomica and Discom Elvum और इसके अलावा है Stichandra medicine यह सभी medicine Allen A68 के contain है और इसे हमें medicine को लेना है सबसे पहले हमें इसे 4 दिन तक के 4 time लेना है 50 drop लेना है से आदे कप पानी में डाल के और इसे mix करके इसे 4 time ले 4 दिन तक की फिर उसके बाद आप next 5 दिन से लगातार 3 दिन तक आप इसकी 30 drop पीएं तो यह medicine आपको बहुत ही wonderful result देगी आपकी immunity का boost करेगी strong करेगी और आपको healthy बनाएगी और साथ ही यह Corona से आपको prevent करके रखे तो आज से ही आप start कर दीजे इस medicine को पीना क्योंकि यह medicine आपको Corona virus और इसके अलावा अन्य वेक्टिरिया virus से related बिमारी से आपको सुरक्चित करके रखेगी prevent करके रखेगी इस medicine की 30 drop को आपको half cup water में mix करके पीना है 2 time तीन महिने तक के लिए तो यह medicine का effect आपको बहुत ही useful साबित होगा आपको Corona से prevent करके रखेगा और आपको कोई भी अन्य परिशानिया नहीं होगी अन्य health related problem नहीं होगी यह definitely ही work करती है बहुत ही इसका amazing, wonderful work है यह तो थी बड़ों की immunity boost करने की medicine अब हम देखते हैं बच्चों की immunity boost हम कैसे कर सकते हैं और कौन सी medicine हम देंगे तो हमें देना है शावे कंपनी की medicine mama natura जो की बच्चों की immunity को boost करती है और mono steep इसका नाम है तो इस medicine को देना है आपके बच्चों को आपको इसकी 5 globules ले आपको और उसको पानी में mix करके दे आधे कप पानी में mix करके दे या फिर एक चमच पानी में mix करके दे दे या फिर ऐसा ही इसकी globules को उनके मुह में डाल दे पांच globules को जो की मीथी होती है और बच्चों को बहुत ही अच्छी लगती है तो इस medicine को आपको देना है चार दिन तक की 5 globules टीन टाइम और फिर पांच वे दिन से आपको इसकी दो या तीन globules देना स्टार्ट करना है अपने बच्चों को वो भी एक या दो महिने के लिए जब तक कि ये सीजन चलता है कोरुना का या फिर कोई वी बैक्टिर वायरस का सीजन चलता है उसके एक दो महिने पहले ही स्टार्ट कर द आर्सनिक एलवम मैडिसीन को 30 या 200 पोटेंसी में ऐसे प्रिवेंटिव कोरुनावाइजर्स के लिए आपको लेना है इस मैडिसीन को जैसे कि यदि आप इस महिने से आज से स्टार्ट करते हो तो 19, 20, 21 ये तीन दिन तकी आपको लगतर कंडिनू इसकी तीन ड्रॉप आपक टंग में डालना है तीन दिन तकी एक महिने में तीन दिन फिर नेक्स्ट मंथ आने वाले महिने में इसी दिन 19, 20, 21 तार्ट को आपको फिर से की इसकी तीन बून को रिपीट करना है तीन दिन तकी फिर आने वाले जब तक की ये कोरुना वारस रहेगा तब तक की आपको इस medicine आपकी immunity को boost भी करती है हरसनिक एलबा और साथ ही आपको corona से prevent करके भी रखती है और जितने भी lung से related problem होती है आपको जितनी भी corona के symptoms आते हैं उसको ये सभी symptoms को cover करती है medicine और अगर आप साथ में इसके immunity boost drop को लेते हैं medicine को लेते हैं तो ये सारी दवाईया, होमपेदी दवाईया बहुत ही अच्छा work करती है करेगी आपकी और आपको help करेगी corona virus से prevent होने में और corona virus से बचाने में यदि आप अपनी family को और अपने आपको corona virus से prevent करके रखना चाहते हो और इसके अलावा जो seasonal virus और bacteria होते हैं उनसे prevent करना की रखना चाहते हो तो इन medicine को जरूर स्टार्ट कर दीजिए